नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Learn Well चैनल। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने वेरिएबल्स के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी ली थी। वेरिएबल मतलब जो परिवर्तनशील हो या जो चेंज कर सके चीज़ों को। और इस बार हम देखेंगे कांस्टेंट के बारे में। कांस्टेंट भी आप समझते होंगे, मतलब अपना जो चीज़ें कांस्टेंट हो जिसमें कोई चेंजेज ना हो। वेरिएबल में चेंजेज हो सकते हैं लेकिन कांस्टेंट में चेंजेज नहीं हो सकते हैं। तो ये भी सेम वेरिएबल जैसा ही है, इसके लिए बस हमें कांस्टेंट लिखना रहता है। तो चलिए चलते हैं विजुअल बेसिक में। तो अभी तक जैसे हम लोग यहाँ पे dim x is equal to ये एज इंटीजर ये सारी चीज़ कर देते थे, उसके बाद फिर यहाँ पे एक्स इज इक्वल टू उसका कुछ उसके बारे में बता देते थे कि हाँ ये यहाँ से यहाँ तक है। और ये चीज़ें क्या है कि आपका चेंज भी होती रहती हैं, आपके सुविधा के हिसाब से आप इसको चेंज कर सकते हैं। लेकिन कांस्टेंट जो रहता है उसको आपको चेंज नहीं करना है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो कांस्टेंट रहेगा। तो कांस्टेंट वगैरह का यूज जैसे कब करना रहता है, जैसे मान लीजिए आप कोई टूल ऐसा कुछ बना के रखेंगे जिसमें इंटरेस्ट रेट वगैरह फिक्स आपको करना हो, कोई चीज़ आपको फिक्स करनी हो कि मेरे पूरे मॉड्यूल में यही कांस्टेंट रखना है, इंटरेस्ट रेट को यही इंटरेस्ट रेट रखना है, तो उस समय आप कांस्टेंट का यूज कर सकते हैं। अब जैसे अगर आप कांस्टेंट का यूज करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए आपने पर्टिकुलर इस कमांड के लिए यूज कर लिया कांस्टेंट का, तो इसी कमांड में ये ख़त्म हो जाएगा। मान लीजिए आपको पूरे वर्कबुक के लिए सेट करना है इंटरेस्ट रेट, जैसे अभी मैंने बताया, तो उसमें आप पब्लिक का भी यूज कर सकते हैं, तो आपका पब्लिक के साथ में कांस्टेंट का यूज कर सकते हैं। तो इसको कांस्टेंट को लिखने के लिए जैसे हम लोग यहाँ पे डिम वगैरह लिख के यूज कर रहे थे तो वहाँ पे कॉन्स्ट, कॉन्स्ट लिखना पड़ेगा आपको, सी ओ एन एस टी। तो आपका यहाँ पे सीधा सीधा क्या हो जाएगा, सी ओ एन एस टी ऐसा रहेगा। और यहाँ पे आप जो भी जैसा नाम आप देते हैं वैसा आप नाम भी दे सकते हैं, मतलब अपना वेरिएबल टाइप का ही। तो यहाँ पे एक आप नाम दे दीजिए, जैसे मैं एक नाम दे देता हूँ इंटरेस्ट रेट, ठीक है। इसका const interest rate as integer, हाँ एज इंटीजर और इज इक्वल यहाँ पे लगा के आपको उसका कांस्टेंट वैल्यू आपको बताना पड़ेगा। अब जैसे मैं यहाँ पे फोर लिख देता हूँ, तो अब ये सही है। अब इसमें क्या होगा कि आपका यहाँ पे इज इक्वल का चिन्ह लगेगा और आपको इसकी कांस्टेंट वैल्यू यहाँ पे दे देनी है। तो यहाँ पे फ़र्क क्या हुआ, आपका डिम की जगह में कॉन्स्ट आ गया और बाकी आपके नेम वही है और एज इंटीजर आपका सेम है, और यहाँ पे इक्वल के बाद में हम उसकी वैल्यू एक डिसाइड कर देते हैं। तो ये वैल्यू आपका चेंज नहीं कर सकते इसको, ये आपका कांस्टेंट रहेगा, सेम रहेगा, एक ही जैसा रहेगा। और भी जैसे आप डिसाइड कर सकते हैं, यहाँ पे आप लिख दिए कॉन्स्ट और एक आपका नाम दे दिए रेट is equal to, अब आपका रेट क्या रहेगा, टू पॉइंट फाइव ले लेते हैं, ठीक है। और पीरियड, पीरियड भी आप ऐसा करके एक और आप डाल सकते हैं, period is equal to twelve, मतलब एक साल के लिए, ट्वेल्व मंथ के लिए, ठीक है, ये भी आपका सही है। और उसके अलावा फिर आपको एज स्ट्रिंग वगैरह, जैसे इसमें हमने एज स्ट्रिंग लिया था चीज़ों को, तो आप यहाँ भी एज स्ट्रिंग का यूज़ कर सकते हैं कांस्टेंट के साथ में भी, तो आपका इसके लिए भी। और यहाँ पे कांस्टेंट आपका कुछ भी एक नेम आप डाल सकते हैं, जो भी आपको ज़रूरत हो उस हिसाब से। एज स्ट्रिंग यहाँ भी आ जाएगा। और आपको वही है, सब में इक्वल लगा के आपको जो भी चीज़ें देनी है, जो भी चीज़ें आपको डिसाइड करनी है वो आप उसको डिसाइड करिए। और यहाँ पे आप, आप एक नाम दे सकते हैं। और ठीक इसी तरीके से आपका पब्लिक का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको पूरे वर्कशीट के लिए या फार्मूले यूज़ करने हैं तो आप पब्लिक कॉन्स्ट करके यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें आपका पब्लिक के साथ में आपका कॉन्स्ट लग जाएगा। तो ऐसा करके आप यहाँ पे कुछ एक नाम आपका इधर डिसाइड कर सकते हैं और वो आपका सभी के लिए रहेगा। यहाँ पब्लिक क्योंकि लग गया तो वो आपका पूरे वर्कबुक के लिए काम करेगा। तो इसमें आप कांस्टेंट जो है वो आपका कांस्टेंट ही रहेगा, उसका वैल्यू आप बार-बार उसमें रन कराते समय आप उसको नहीं चेंज कर सकते हैं। तो जितना आप इसमें रखेंगे वो आपका उतना ही आएगा। अगर आपको कांस्टेंट नहीं रखना है, वेरिएबल या वेरी रखना है, तो आपको फिर वेरिएबल के लिए बाकी ये सारी चीज़ें आपको यूज करनी पड़ेंगी। तो दोस्तों हमने अभी कांस्टेंट को समझ लिया है। अब चलिए थोड़ी बात कर लेते हैं स्ट्रिंग के बारे में। तो अभी जैसे मैंने यहाँ पे यूज किया एज स्ट्रिंग करके, तो दोस्तों एक्सेल जो है हमारा वो टेक्स्ट और नंबर्स दोनों पे वर्क करता है और स्ट्रिंग को हम टेक्स्ट रेफर करने के लिए ही ज़्यादातर यूज करते हैं। अब इसमें आपके स्ट्रिंग दो तरीके के हो सकते हैं, एक हमारा फिक्स्ड लेंथ स्ट्रिंग हो सकता है और एक हमारा वेरिएबल लेंथ स्ट्रिंग रहेगा। तो फिक्स्ड वाले में क्या होता है, इसमें आपको एक स्पेसिफिक नंबर या एक स्पेसिफिक कैरेक्टर, मतलब पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक नंबर या कैरेक्टर जिसकी मैक्सिमम लंबाई पैंसठ हज़ार दो सौ पाँच सौ छब्बीस कैरेक्टर हो, पैंसठ पाँच सौ छब्बीस या मैक्सिमम लंबाई की बात कर रहा हूँ, इतना आप दे सकते हैं उसमें। और वेरिएबल लेंथ वाले स्ट्रिंग में क्या होता है कि इसमें आपके बहुत सारे कैरेक्टर्स आ जा आ जाते हैं, मतलब टू बिलियन के आसपास तक कैरेक्टर्स आप ले सकते हैं। अब उसमें आप अगर फाइव कैरेक्टर पर सेकंड टाइप करते हैं तो आपको करीबन 760 दिन लग जाएगा, इतने ज़्यादा इसमें कैरेक्टर्स आप ले सकते हैं स्ट्रिंग के अंदर में वेरिएबल कैरेक्टर्स। अब जैसे अगर आपको पता है कि मेरा खुद का ये डिसाइड किया हुआ, मतलब मैं अपना खुद का स्ट्रिंग डिसाइड कर रहा हूँ और वो फिक्स्ड वाला स्ट्रिंग है, तो फिक्स्ड वाले में आप पैंसठ हज़ार मतलब इससे कम के कैरेक्टर्स आपको यूज करने हैं। और उसके लिए आप इसमें इंटू लगा के, जैसे आपको पचास या पचपन तक लेने हैं तो इंटू फिफ्टी फाइव ऐसा आप लिख सकते हैं, तो मैक्सिमम लेंथ आपका फिफ्टी फाइव कैरेक्टर्स तक ही लेगा। अगर आप यहाँ पे जैसे कुछ नहीं लिखते हैं तो इसमें आपका वही फिक्स बिना फिक्स विथ वाला रहेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका कितने भी कैरेक्टर्स इसमें आ सकते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा डेट। तो अगर जैसे आपको डेट वगैरह के बीच में आपको कैलकुलेशन करना हो तो आप इसका डेट का आप यूज कर सकते हैं। अब इसमें भी आपके कांस्टेंट और वेरिएबल चीज़ों को आप यूज़ करके देख सकते हैं। तो चलिए एक उदाहरण से समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपको किसी दो डेट्स के बीच में अगर डेज आपको कैलकुलेट करने हो तो थोड़ा सा मुश्किल टाइप का हो जाता है कि यार इतने, मान लीजिए सैकड़ों सालों में ये कितने डेट रहे होंगे, तो आपको थोड़ा सा इसमें आसानी हो जाती है। तो हम लोग इसमें डेट का यूज कैसे कर सकते हैं, तो जैसे आप एक डिम टुडे एज डेट ऐसा करके अपने क्रिएट कर लेते हैं वेरिएबल। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी यहाँ पे डेट आ रहा है। अभी जैसे हमने उसमें स्ट्रिंग या बाकी इंटीजर वगैरह देखे थे, तो अभी यहाँ पे हम लोग डेट का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो ये मैंने डिसाइड कर दिया, एक नाम दे दिया टुडे एज डेट। ठीक है, अब उसके बाद फिर शॉर्ट टाइम एक ले लेते हैं, स्टार्ट टाइम आपका स्टार्ट टाइम कब से हो रहा है या एक टाइम ले लेते हैं। ठीक है, तो उसमें भी हम लोग यही करेंगे एज डेट करके, या स्टार्ट कर देते हैं यहाँ पे, तो थोड़ा सा और क्लियर हो, हो जाएंगी चीज़ें। तो स्टार्ट टाइम एज डेट, तो इसको भी डेट करके ले लेते हैं। अब इसमें आपका कांस्टेंट लेना पड़ेगा हमें। तो कांस्टेंट अगर आपको कब से लेना है, वो आपका फर्स्ट डे जो भी रहेगा उसको एक नाम आप दे दीजिए और उसका हमें डेट लेना पड़ेगा, वो हैश के साथ में लेना रहता है। तो जैसे ये मैं एक, एक कांस्टेंट दे देता हूँ कि ये चीज़ हमारी कांस्टेंट रहेगी, वो वेरी नहीं होगी, सी ओ एन एस टी, और अपना कब से स्टार्ट करना है, कौन से डे से, तो मैं यहाँ पे एक फर्स्ट डे करके एक ले लेता हूँ। आपके यहाँ पे नाम अलग हो सकते हैं, आप अपने हिसाब से नाम दे सकते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे इसको भी एज डेट ले लेते हैं। अब यहाँ पे कॉन्स्ट हमने लगाया तो यहाँ पे हमें इक्वल लिखना है। अब इक्वल लिखने के बाद में हम किसी भी डेट को यहाँ पे दे रहे हैं तो इसको हमें हैश के साथ में उसको बीच में लिखना पड़ेगा, डेट और टाइम जो भी हम लिखेंगे। तो यहाँ पे हम लगाते हैं हैश, और कब से हमें डेट देनी है वो एक समय एक निर्धारित कर देते हैं कि जैसे मैं यहाँ पे ले लेता हूँ ज़ीरो एक या दो हज़ार एक ले लेता हूँ, और यहाँ पे हैश से ही इसको क्लोज कर देते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा ऐसा करके डेट ये आ गया। अब ये हमारा फर्स्ट डे हो गया। ठीक है, अब हमें काउंट कब तक का करना है, आपको और एक कांस्टेंट निर्धारित करना रहेगा कि आपको कितने टाइम तक करना है। अगर टाइम के लिए भी चाहें तो टाइम के लिए भी हम लोग यहाँ पे निर्धारित कर सकते हैं। कॉन्स्ट यहाँ पे कुछ नाम दे देंगे, या तो मैं नून कर देता हूँ, और यहाँ पे आपका एक इक्वल के चिन्ह के साथ में आपका ट्वेल्व नून के हिसाब से वो कैलकुलेट करेगा। तो इसको भी हम हैश के थ्रू ही लेंगे, हैश। ठीक है, और यहाँ पे सेकंड वगैरह भी लेना है तो आप ले सकते हैं, और यहाँ पे हम इसको क्लोज करेंगे। तो अभी देख सकते हैं आपका ये अपने आप ऐसा करके आ गया पीएम लिख के यहाँ पे हैश के साथ में। तो आपको वीबीए में जब भी अगर आपको डेट और टाइम लिखना हो तो आप उसको हमेशा हैश के बीच में लिखिए, और आपके सिस्टम में जिस हिसाब से आगे पीछे डेट लिखा हुआ है आप उसके हिसाब से आपका यहाँ पे डेट आप लिख सकते हैं। तो इस तरीके से इसमें आप डेट को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अब इसमें अगर आपको कुछ रिजल्ट वगैरह चाहिए तो आप रिजल्ट भी ले सकते हैं उसमें। अब जैसे मान लीजिए आपको ये एक डेट आपने यहाँ पे ले लिया और एक डेट आपने यहाँ पे ले लिया, अब दोनों के बीच में कितना अंतर है आप वो अंतर भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक मैसेज बॉक्स डाल के, या टुडे डेट अगर लेनी है तो वो भी आप टुडे डेट ले सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप स्ट्रिंग और डेट और वेरिएबल्स और कांस्टेंट वेरिएबल्स का किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं वो आपने देख लिया। अब आगे जैसे जैसे हम लोग इस पे काम करते जाएंगे तो सारी चीज़ें और क्लियर होती जाएंगी।
तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में कुछ असाइनमेंट वगैरह लेके देखेंगे और उसमें कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, जैसे आपका इक्वल साइन का क्या यूज रहता है, उसमें बाकी ऑपरेशंस और आपके इसमें जो फंक्शन वगैरह हैं कुछ, उनको भी चेक करेंगे। और एरे की वर्किंग क्या रहती है एक सीट में, एक, एक एक्सेल सीट में उसको हम लोग कैसे सेलेक्ट करते हैं। एक आपका अगर हमें इसके इसके बीच का रेंज कुछ दे के इसमें कैलकुलेशन करना है तो वो सारी चीज़ें आगे के वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद।